तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए व्लॉग में। अभी सुबह का पाँच बज चुका है और आज हम लोग निकल रहे हैं Unnaur Ghat के लिए। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि फतेहपुर में बहुत ही लिमिटेड जगह है घूमने के लिए और उनमें से एक बहुत ही खूबसूरत Ghat है अपना Unnaur Ghat. तो सबसे पहले सफ़र की शुरुआत करने के लिए हम लोग आ जाते हैं अपने बल्लू भाई के पास और इनकी दुकान में सुबह की चाय से शुरुआत करते हैं। और यहाँ पे अपने सारे लोग भी आ चुके हैं। तो ये अभी इनकी सुबह की चाय बन रही है और यहाँ से चाय पी के हम लोग सफ़र को शुरुआत करते हैं और आप लोगों को आज पूरा विजिट कराते हैं Unnaur Ghat का। तो बने रहिए इस ब्लॉग में।
तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए ब्लॉग में। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे, अगर फतेहपुर वालों से पूछो कि घूमने कहाँ जाना है तो सब एक ही Ghat का नाम लेते हैं, जो कि अपना ओम Ghat. मगर आज हम आप लोगों को लेके चल रहे हैं फतेहपुर के एक और नए Ghat में, जो है Unnaur Ghat. और ये फतेहपुर का एक बहुत ही हिडन प्लेस है, बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं। तो आइए आप लोग को आज लेके चलते हैं और दिखाते हैं कि Unnaur Ghat में क्या क्या मिलने वाला है। तो चलिए चलते हैं।
तो गाइज अभी सफ़र की शुरुआत हो चुकी है और अपने सारे बल्लू निकल लिए हैं। तो आज मौसम जो है वो भी बहुत ही खुशनुमा है, तो सफ़र का जो मज़ा है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आने वाला है। और आप लोगों से मैं इतनी अनुरोध करना चाहूँगा कि आप लोग इस ब्लॉग में लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि आज हम लोग ए टू जेड सारे पॉइंट कवर करने वाले हैं। अभी हम लोग चल रहे हैं फतेहपुर के बाकरगंज वाली रोड में और यहाँ से हम लोग सीधे निकलेंगे अटल पार्क होते हुए सीधे भिटौरा वाले मार्ग पे। तो देखिए अभी फतेहपुर का बहुत ही फेमस अटल पार्क आ चुका है और यहाँ से अब हम लोग सीधे जाने वाले हैं भिटौरा मार्ग पे। तो देखिए ये है अपना ओम Ghat जाने वाला मार्ग और यहाँ पे आज मानसून का मौसम है और यहाँ पे इतनी हरियाली रहती है कि आप जब भी आएंगे एक बहुत ही अच्छा फील जो है वो आप लोगों को यहाँ पे मिलने वाला है। और जाहिर सी बात है जब भी आप अपने फ्रेंड्स के साथ सफ़र करते हैं तो उसका जो मज़ा होता है वो बहुत ही ज़्यादा अलग होता है। तो अभी अपने सारे बल्लू यहाँ से चल रहे हैं और सीधे आप लोगों को लेके चलते हैं Unnaur Ghat पे। तो देखिए यहाँ पे अपना जो गेट बना हुआ है भिटौरा वाला वो भी आ चुका है और यहाँ से अब हम लोग सीधे Unnaur Ghat की तरफ जा रहे हैं। जैसा कि आप लोगों ने बोर्ड देखा है, ये बोर्ड Unnaur Ghat के लिए लिखा भी हुआ है, तो आप लोग यहीं से टर्न ले लीजिएगा और यहाँ से हम लोग सीधे चल रहे हैं Unnaur Ghat के लिए। तो देखिए ये बहुत ही ज़्यादा शांत इलाका है और यहाँ पे जब भी मानसून का मौसम आता है तो यहाँ का जो व्यू होता है वो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। तो जब भी आप कभी यहाँ पर आएंगे तो आप लोगों का जो एक्सपीरियंस होगा वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। और इसी रास्ते पर जब आप आगे जाएंगे तो वहाँ से एक कट है जो कि सीधे ओम Ghat के लिए जाता है, तो आपको फिर से वापस जाने की ज़रूरत नहीं है। ये रास्ता जो आप लोग देख रहे हैं ये आपको सीधे ओम Ghat पहुंचा देगा। तो फाइनली अभी हम लोग आ चुके हैं Unnaur Ghat में और यहाँ से हम लोग सीधे आप लोगों को लेके चलते हैं जो ऊपर टीला बना है वहाँ पे, क्योंकि वहाँ से जो व्यू आएगा वो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब आता है।
तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं Unnaur Ghat पे और अभी हम लोग जा रहे हैं ट्रैकिंग करने के लिए। और यहाँ पे अपने सारे बल्लू जो हैं वो खड़े हुए हैं।
अरे अरे रुको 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 भाई भाई भाई, अबे भाई लाइटिंग लगी यार, अभी रुक जाओ, अभी बंद करो ये सब, बंद करो बंद करो, अरे अरे बंद करो बंद करो ये बंद।
क्या हुआ? हमें यार तुम मेन टाइम में आ गया तुम जावा तो यार।
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
अबे बल्लू हमको लाइटिंग लगी, तुम आपका वीडियो बनाने की पड़ी तुमको, पहले बड़े लोना ले आए इधर।
हमें देखो यार बोतल इधर देख लो, इधर देख लो,
हम्म मिल गई मिल गई,
जल्दी हुई क्या हो यार, ना मेन टाइम में तुमका यही सब लगा थे। जल्दी आओ, सब इंतजार कर रहे हैं। पानी चलो भर लो जल्दी से, हुई क्या हुआ है।
हाँ जा रहे हैं।
A few moments later.
अबे बल्लू साहब, अरे।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
तो यहाँ से आप सभी ने सीख ले ली होगी कि खुले में शौचालय नहीं जाना चाहिए। तो चलिए अब आप लोगों को लेके चलते हैं टीले की तरफ, जो कि एक ट्रैकिंग वाला रास्ता है। तो आप लोग जब भी यहाँ पे आएंगे तो कुछ एडवेंचर आप लोगों को करने के लिए ज़रूर मिलेगा। और यहाँ से अभी हम लोग सीधे जा रहे हैं जो टीला है उसकी तरफ। तो आइए आप लोगों को दिखाते हैं कि यहाँ का जो रास्ता है वो कैसा है।
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their
तो देखिए अभी बारिश का मौसम चल रहा है, तो यहाँ पे जगह जगह इस तरह का पानी भरा हुआ होता है। तो जब भी आप आएँ तो बहुत ही सावधानी के साथ यहाँ से जंप वगैरह करें। अगर आप जंप नहीं कर पा रहे हैं तो पानी इतना गहरा नहीं है, आप आराम से यहाँ से चल के भी जा सकते हैं।
girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
तो फाइनली अभी अपने सारे बल्लू जंप करके दूसरी तरफ आ चुके हैं और अभी हम लोग जा रहे हैं जंगल से होते हुए टीले की ओर। तो अगर आप लोग फतेहपुर से हैं और एडवेंचर का शौक रखते हैं तो आप लोग यहाँ पे आ सकते हैं। बारिश के मौसम में यहाँ का जो व्यू आता है और यहाँ का जो रास्ता है वो बहुत ही ज़्यादा एडवेंचरस हो जाता है। तो आप लोगों को एक बहुत ही अच्छा मज़ा जो है वो मिलने वाला है अपने दोस्तों के साथ। जब भी आप आएंगे तो आप लोगों को बहुत अच्छा लगने वाला है यहाँ पे। आप लोग बारिश के मौसम में जब भी यहाँ पे घूमने के लिए आइए तो अपने हाथ में एक डंडा जरूर कैरी कर लीजिए, क्योंकि बारिश में बहुत प्रकार की घास यहाँ पे उग आती है और हो सकता है उसमें सांप वगैरह भी हो। तो जब भी आप लोग यहाँ पे आइए तो हाथ में एक डंडा कैरी कर लीजिए, जिससे आप लोग घास वगैरह को हटाते हुए अपना सफ़र कंटिन्यू कर सकते हैं। और अभी हम लोग आप लोग को लेके चल रहे हैं टीले की तरफ और दिखाते हैं कि वहाँ से कितना सुंदर नज़ारा आप लोगों को मिलने वाला है। और वहाँ पे अगर आप लोग फोटो वगैरह खिंचाना चाहते हैं तो आप लोगों को एक बहुत ही बहुत ही अच्छी लोकेशन मिलने वाली है।
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their
तो फाइनली गाइस जंगल से होते हुए और इतनी मेहनत मशक्क़त करने के बाद अभी हम लोग आ चुके हैं टीले के ऊपर। और अपने सारे बल्लू देखिए कितनी जल्दी जल्दी जो व्यू लेने के लिए वहाँ पे पहुँच चुके हैं। और बहुत सारे हैं यहाँ पे जिनको बहुत ही अच्छी अच्छी फ़ोटो खिंचानी है अपने फेसबुक और इंस्टाग्राम के लिए, तो सभी जल्दी जल्दी यहाँ पर पहुँच रहे हैं। तो आप लोग देख सकते हैं आज बारिश का दिन है और यहाँ का जो व्यू है वो कितना ही अच्छा आ रहा है। और अभी हम सारे लोग जो हैं वो यहाँ पे पहुँच चुके हैं। तो यहाँ की ग्रीनरी जो है वो बहुत ही बहुत ही अमेजिंग है। और अभी आप मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ का जो फाइनल लुक है जिसके लिए आप सब इंतजार कर रहे थे वो कैसा है। तो गाइस देखिए यहाँ से जो व्यू आ रहा है वो कितना ही ज़्यादा लाजवाब है। और जब भी आप यहाँ पे आएंगे और यहाँ से आने के बाद ऐसा व्यू देखेंगे तो आपका जितनी भी स्ट्रगल थी आपकी वो सक्सेसफुल हो जाएगी। और देखिए यहाँ से जो बलखंडी Ghat है उसका भी पूरा व्यू दिखता है और उसके आगे ओम Ghat दिखता है, वो भी यहीं से आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा।
और अभी हमारा बल्लू सुबह सुबह उठ के माइक्रोनी बनवा के लाया था अपने घर से, तो अभी हम लोग माइक्रोनी एंजॉय करने वाले हैं। और एक चीज़ का आप लोग यहाँ पे आइएगा तो ज़रूर ध्यान रखिएगा, जो भी आप लोग वेस्ट आप लोगों का निकलता है कूड़ा वगैरह, उसको अपने साथ कैरी करके वापस ले जाएं, यहाँ पे फेंकिएगा मत, क्योंकि यहाँ पे पहले से काफ़ी लोगों ने जो भी वेस्ट था वो फैला रखा था। फिलहाल अभी मज़ा लेते हैं माइक्रोनी का, और सब बल्लू जितने हैं वो सारे माइक्रोनी का वेट कर रहे थे, सबको चढ़ते हुए बहुत तेज़ भूख लग रही थी। तो हम लोगों ने अभी माइक्रोनी खाने का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट कर दिया और अपना बल्लू जो है वो माइक्रोनी निकाल रहा है। उसके बाद हम लोग आप लोगों को लेके चलेंगे सीधे ओम Ghat के लिए, और वो रास्ता भी आज हम लोगों को आप लोगों को दिखाने वाले हैं, तो व्लॉग में बने रहिएगा। तो अभी अपना नाश्ता पानी हो चुका है और हम लोग जा रहे हैं अपनी बाइक्स की तरफ, और बाइक्स लेके अभी हम लोग सीधे निकलेंगे ओम Ghat के लिए। अगर आप यहाँ से शॉर्टकट लेंगे तो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा सिंपल रास्ता पड़ जाएगा और ये बहुत ही ज़्यादा शॉर्टकट है। तो देखिए ये है वो कट जिसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले बता दिया था। और यहाँ से अभी हम लोग सीधे चलते हैं ओम Ghat के लिए और वहाँ पे चलेंगे और करेंगे स्नान, और उसके बाद वहाँ पे थोड़ी देर बैठेंगे। तो देखिए ये है वो रास्ता जिसकी मैं बात कर रहा था। बहुत ही अच्छा मौसम है आज का और जो सफ़र है उसको करने में बहुत मज़ा आ रहा है। तो देखिए फाइनली हम लोग जो ओम Ghat है वहाँ पे पहुँच भी चुके हैं और ये है ओम Ghat का पीछे वाला दरवाज़ा। यहाँ से आप लोगों को एंट्री लेनी है और अभी हम लोग सीधे चलेंगे ओम Ghat. तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं ओम Ghat पर और यहाँ पे Ghat पे आने के बाद हम लोग करेंगे स्नान और उसके बाद जाएंगे भगवान भोलेनाथ का दर्शन करने के लिए।
हम लोगों ने गंगा स्नान कर लिया और अभी हम लोग जा रहे हैं बहुत ही फेमस शिव मंदिर में। तो आइए आप लोगों को लेके चलते हैं और दर्शन कराते हैं शिव मंदिर के।
तो गाइस सुबह का टाइम है और यहाँ का जो माहौल है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है, पूरा भक्तिमय माहौल रहता है। और अभी हम लोग आप लोगों को लेके चलते हैं मंदिर के अंदर जहाँ हो रही है आरती। तो आज हम लोगों के आने का समय बहुत ही सही था, इसी सौभाग्य से आज हम लोगों को आरती में रहने का भी सौभाग्य प्राप्त हुआ। और अभी हम लोग यहाँ से लगवा रहे हैं टीका और उसके बाद आरती लेके हम लोग सीधे जाएंगे बलखंडी Ghat के लिए, क्योंकि वहाँ पे भी कुछ बन रहा है। तो बल्लू की इच्छा थी कि चलो चल के देखा जाए कि वहाँ पे क्या बन रहा है। पुल का निर्माण हो रहा है शायद वहाँ पे, तो अभी हम लोग वहाँ पे भी जाएंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कि वहाँ का जो कार्य है वो कैसा चल रहा है। तो देखिए अभी हम लोग आ चुके हैं बलखंडी Ghat पर और यहाँ पे एक भव्य पुल का निर्माण हो रहा है। तो देखिए आप लोगों को दिखाता हूँ बलखंडी Ghat भी। तो देखिए ये है फतेहपुर का बलखंडी Ghat और यहाँ पे भी जितने भी पर्व होते हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा भीड़ होती है। तो देख सकते हैं आप लोग, ये है पूरा बलखंडी Ghat का व्यू। आज मौसम बहुत अच्छा है तो इसकी सुंदरता में आज चार चांद लगे हुए हैं। और उसके बाद अभी सबको बहुत तेज़ भूख लग चुकी है, तो हम लोग यहाँ से सीधे जाएंगे बिटौरा और वहाँ पे पकौड़ियों का आनंद लेंगे। तो व्लॉग में लास्ट तक बने रहिएगा। तो गाइज अभी हम लोग शॉप पर आ चुके हैं और भैया की जो पकौड़ियाँ हैं वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है। हम लोग जब भी इधर आते हैं तो भैया के यहाँ पकौड़ी खाने ज़रूर आते हैं और पकौड़ियाँ खा के हम लोग सीधे अब निकलेंगे घर के लिए और अपने सारे बल्लू बैठे हुए हैं।
तो गाइज ये था आज का व्लॉग। I hope कि आप लोगों को व्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा और इस व्लॉग के लिए हम लोगों ने बहुत मेहनत की है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि और भी फतेहपुर में जो लोग हैं उनको पता लग सके कि फतेहपुर में भी ऐसी एक जगह है घूमने के लिए। तो आप लोग यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा आइए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। Thank you.